स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। यह वीडियो बच्चे के आधार फीडिंग ऑनलाइन ShalaDarpan पर किस प्रकार से करनी है, उस पर होने वाला है। पहले यह कार्य जो स्टूडेंट टैब होता था, उसके अंतर्गत जो बच्चे की डिटेल्स एंट्री होती थी प्रपत्र नौ में, उसके द्वारा हम करते थे। अब यह ज़िम्मेदारी प्रत्येक जो क्लास टीचर्स हैं उनको दे दी गई है। तो आइए हम देखते हैं किस प्रकार से क्लास टीचर कर सकते हैं। प्रपत्र नौ के अंतर्गत यहाँ ऑप्शन आता था student aadhar नंबर। तो जिसके पास होते थे तो उसमें हम आधार नंबर डाल के उसको सेव करते थे, अन्यथा उसकी जो स्लिप होती थी उसके नंबर हम डाल के सेव करते थे। अब इसमें एक नया नोट आता है, आवश्यक सूचना। जनाधार आधार में कक्षा अध्यापक के स्टाफ विंडो login में authenticate student Jan Aadhaar Aadhaar info module से करें। तो आइए चलते हैं कक्षा अध्यापक के staff login में। Staff login के अंतर्गत सबसे लास्ट में एक ऑप्शन आता है student aadhar ऑथेंटिकेट। उसके अंतर्गत जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो ये इस प्रकार का पेज आ जाता है। तो इसमें हमको क्लास जो टीचर को दी गई है, जैसे ही गेट क्लास वाइज डाटा हम देखते हैं तो क्लास आ जाती है। अब इसमें से यदि एक से ज़्यादा क्लास हैं तो एक से ज़्यादा शो करेगा। तो इसमें से हम क्लास को क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही नीचे कुछ डिटेल्स खुल जाती हैं। इसमें हम देख सकते हैं कि class section name, DOB, gender, Jan Aadhaar. अब आप आगे देखेंगे यदि बच्चे का जो आधार सही है, ऑथेंटिकेट हमने कर दिया तो वो ग्रीन में आएगा और जो अन्य बच्चे हैं जिनका अभी नहीं हो पाया है वो अभी ब्लैक में शो करेगा। आगे एक ऑप्शन दिया गया है, एक आइकन दिया गया है, हमें इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो संबंधित बच्चे की डिटेल्स खुल जाएँगी। डिटेल्स ओपन करने के बाद में हमें संबंधित कॉलम में बच्चे के जो आधार हैं वो डाल देने हैं और नीचे जो ऑप्शन दिया गया है ऑथेंटिकेट जन आधार और ऑथेंटिकेट आधार। तो अभी आधार की फीडिंग कर रहे हैं तो ऑथेंटिक आधार पर ही हमको क्लिक करना है। वैसे तो कार्य दोनों ही करने हैं, लेकिन अभी के लिए ऑथेंटिक आधार पर हमको क्लिक कर देना है। तो साथियों आप आप देख पा रहे होंगे कि इस बच्चे के जो आधार नंबर हैं उसमें त्रुटि है, तो इस प्रकार का मैसेज आया है। यदि सही होता तो वो ग्रीन में आ जाता और हमारा कार्य कंप्लीट हो जाता। काफ़ी बार ऐसा होता है आधार नंबर सही भी होते हैं, लेकिन यह ऑथेंटिकेट तब ही होगा जब विद्यालय रिकॉर्ड में और आधार में दोनों में जो डेटा है बिल्कुल सेम होंगे, जैसे नाम, नाम की जो स्पेलिंग्स वगैरह हैं और डीओबी वगैरह, ये सारी चीज़ें सही होंगी तो ही आसानी से होगा, अन्यथा नहीं होगा। तो हमें बच्चों से भी ये जो संशोधन है वो करवा लेना है।
आधार सही होने की स्थिति में एक बार हमको विद्यालय रिकॉर्ड देख लेना है और जो विद्यालय रिकॉर्ड होगा वो विद्यालय टैब में जब आप जाएँगे, इस स्टूडेंट टैब में आप जाएँगे तो उसमें प्रपत्र पाँच आपको मिलेगा, उसमें से हम बच्चे की डिटेल सही कर सकते हैं। तो साथ ही वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें, साथ ही चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching this video.